बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं जो Parag Parikh flexi cap mutual fund को यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के तौर पे अपने Portfolio में ऐड किए। एग्जैक्टली, चाहे वो एसआईपी के तौर पे इन्वेस्टमेंट करें या फिर लमसम के तौर पे इन्वेस्टमेंट करें, Parag Parikh flexi cap mutual fund उनके Portfolio में है। तो बहुत ऐसे इन्वेस्टर ऐसे भी हैं कि पराग पारिख म्यूचुअल फंड से काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाइड है, लेकिन कुछ ऐसा भी ग्रुप है जो Parag Parikh flexi cap mutual fund से ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं है। उनका कहना है कि म्यूचुअल फंड में नेगेटिव रिटर्न हो रहा है। कहने का तो ये म्यूचुअल फंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन यहाँ पे मेरे Portfolio में ऑलमोस्ट तीन परसेंट चार परसेंट का नुकसान देखने को मिल रहा है, क्योंकि Parag Parikh flexi cap mutual fund में गिरावट ज़्यादा है। आज जो वीडियो में मैं आपके सामने रिसर्च रखूंगा कि कैसे इन्वेस्टर को यहाँ Parag Parikh flexi cap mutual fund में सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है। मैं आपके सामने यहाँ पे थोड़ा सा Technical रिसर्च भी रखूंगा। तो इस Technical Chart के हेल्प के थ्रू हम ये भी जानेंगे कि क्या इस म्यूचुअल फंड का एनएवी का प्राइस यहाँ से ऊपर जाएगा या फिर नीचे आएगा। वीडियो के लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि क्या तरीका है। देखो, अगर आप ऐसे म्यूचुअल फंड के साथ जुड़े हो तो कैसे आपको मुनाफा हो सकता है, कौन-कौन से पॉइंट्स को आपको ध्यान रखना चाहिए। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले म्यूचुअल फंड को लेके काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो कि कौन सा म्यूचुअल फंड आपको अपने Portfolio में ऐड करना चाहिए, कैसे म्यूचुअल फंड को अपने Portfolio से बाहर करना चाहिए। Proper financial planning, investment planning, retirement planning को लेके काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन है, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पूरा डिटेल चेक करें और वहां से व्हाट्सअप नंबर के थ्रू मेरे साथ जुड़ सकते हो। चलिए अब बात करते हैं Parag Parikh flexi cap mutual fund के रिटर्न के बारे में। देखो, अगर रिटर्न की बात करें तो 2022 Parag Parikh flexi cap mutual fund के लिए कुछ खास नहीं रहा। देखा जाए तो गिरावट ही देखने को मिला है, चाहे आप जनवरी की बात कर लो या फिर फरवरी की बात कर लो या फिर वाईटीडी की बात कर लो। 2022 से अभी तक का जो भी डाटा है अगर देखोगे तो उसमें ऑलमोस्ट आपको 2% के ऊपर का गिरावट देखने को मिला है। जनवरी के महीने और फरवरी के महीने का अगर हम थोड़ा सा डाटा लें, Parag Parikh flexi cap mutual fund का यहाँ पे रिसर्च करें तो देखो यहाँ पे मैंने Technical Chart के थ्रू थोड़ा सा कंपेयर किया है। अगर आप देखोगे जो भी इन्वेस्टर यहाँ पे जो मैंने सर्कल बनाया है, नंबर 1 सर्कल को देखो, जो भी इन्वेस्टर उस टाइम पे इन्वेस्ट किए होंगे तो एग्जैक्टली उनको अभी नुकसान फेस करना पड़ रहा होगा। जो मैंने सर्कल 1 बनाया, it means कि उस समय इस म्यूचुअल फंड का एनएवी काफ़ी हाई था इस शॉर्ट ड्यूरेशन पे, और वहाँ जो जो इन्वेस्टर जुड़े हैं इस म्यूचुअल फंड के साथ उनको अभी इस म्यूचुअल फंड में नुकसान देखने को मिल रहा होगा। दूसरे नंबर पे बात करें, जो आप दूसरा सर्कल देख रहे हो, इस सर्कल मतलब इस टाइम पे जो भी इन्वेस्टर इस म्यूचुअल फंड के साथ जुड़ा है एग्जैक्टली वैसे इन्वेस्टर को अभी प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। और तीसरा सर्कल जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो भी इन्वेस्टर इस तीसरे सर्कल के टाइम के पास इन्वेस्टमेंट किए होंगे एग्जैक्टली उनको यहाँ पे अभी के डेट में म्यूचुअल फंड में, इस म्यूचुअल फंड में नुकसान देखने को मिल रहा हो। तो इस शॉर्ट ड्यूरेशन में किसी के पास Parag Parikh flexi cap mutual fund में रिटर्न पॉजिटिव दिख रहा होगा तो किसी के पास यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न दिख रहा होगा। यही नहीं, जो इन्वेस्टर के महीने में इन्वेस्ट किए होंगे इस म्यूचुअल फंड में, उनको भी नुकसान देखने को मिल रहा है। देखो, अगर मैं यहाँ पे चार्ट देखूँ तो जो इन्वेस्टर अक्टूबर 19 के आसपास यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किए होंगे एग्जैक्टली उनको आज के डेट में चार से पाँच परसेंट का नुकसान इस म्यूचुअल फंड में देखने को मिल रहा होगा। यही नहीं, जो इन्वेस्टर नवंबर 16 के आसपास इस म्यूचुअल फंड के साथ जुड़े होंगे, उनको भी ऑलमोस्ट यहाँ पे तीन से चार परसेंट का नुकसान देखने को मिल रहा होगा इस म्यूचुअल फंड में। उसके साथ ही साथ जो इन्वेस्टर यहाँ पे दिसंबर 13 के आसपास जुड़े होंगे इस म्यूचुअल फंड में, उनको भी यहाँ पे ऑलमोस्ट तीन से चार परसेंट का नुकसान देखने को मिल रहा है। लेकिन क्या इस म्यूचुअल फंड के मैनेजमेंट में कोई प्रॉब्लम है, या फिर इस म्यूचुअल फंड के एडमिनिस्ट्रेशन में कोई प्रॉब्लम है, या फंड मैनेजर का कोई ऐसा डिसीजन है जिसके चलते इस म्यूचुअल फंड में गिरावट देखने को मिल रहा है? जी नहीं, मैंने कंपेयर किया है निफ्टी और सेंसेक्स से भी कंपेयर किया है। निफ्टी और सेंसेक्स में भी यहाँ पे नवंबर और दिसंबर के महीने के बाद गिरावट देखने को मिला है और उसका असर एग्जैक्टली म्यूचुअल फंड पे भी देखने को मिला है। दूसरा रीज़न ये भी है, जो इंटरनेशनल मार्केट है, इंटरनेशनल मार्केट में भी अगर मैं यूएस मार्केट की बात करूं तो नवंबर और दिसंबर के बाद मार्केट में यहाँ पे डाउन ट्रेड स्टार्ट हो गया। इट मीन्स कि गिरावट देखने को मिला है और उसका असर भी Parag Parikh flexi cap mutual fund पे देखने को मिला है। तो जो भी इन्वेस्टर अक्टूबर नाइनटीन, नवंबर नाइनटीन और दिसंबर थर्टीन के आसपास जुड़े होंगे, उनको तो चार से पाँच परसेंट का नुकसान देखने को मिल रहा होगा। लेकिन जो इन्वेस्टर यहाँ पे डीप में इन्वेस्ट किए होंगे, उनके Portfolio में यहाँ पे पॉजिटिव दिख रहा होगा। मैंने बता दिया कि शॉर्ट ड्यूरेशन में किस टाइम पे इन्वेस्टर जुड़े होंगे तो उनको नुकसान दिख रहा होगा, किस टाइम पे जुड़े होंगे कि उनको प्रॉफिट दिख रहा होगा। लेकिन एक डाटा मैं आपके सामने रखता हूँ जिससे आप काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होंगे। देखो, अब आपके सामने मैं वैसा डाटा रखता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा लॉन्ग टाइम का डाटा है, तीन साल का डाटा आपके सामने रख रहा हूँ। और इस तीन साल में हमें देखने को मिला है कि इस म्यूचुअल फंड का जो एनएवी है लगातार बढ़ता जा रहा है। थोड़ा थोड़ा बीच में गिरावट देखने को मिला है, तीन से चार परसेंट, पाँच परसेंट का गिरावट देखने को मिला है। लेकिन अगर हम लंबे समय का डाटा देखें तो Parag Parikh flexi cap mutual fund में हमें यहाँ पे मुनाफा देखने को मिल रहा है। मैंने यहाँ पे आपके सामने टेक्निकल रिसर्च भी रखा है।
आरएसआई का डाटा मैंने इस म्यूचुअल फंड के एनएवी के प्राइस से यहाँ पे थोड़ा सा कंपेयर किया है। देखने को मिला है, अगर इस तीन साल का हम डाटा देखें तो जो आरएसआई का सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है वो 40 से 50 के बीच में देखने को मिल रहा है। अगर आरएसआई 40 से 50 के बीच में आ जाता है, इट मीन्स कि अगर वहाँ खरीदारी होता है तो उस खरीदारी के बाद आपको मुनाफा ज़्यादा होने का चांस है। इट मीन्स कि शॉर्ट ड्यूरेशन में भी आपको पॉजिटिव ही रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हो, जहाँ पे मैंने सेकंड मेंशन किया है, उस सेकंड के आसपास एक ब्लैक लाइन है और उस ब्लैक लाइन के थ्रू आप समझ सकते हो कि आरएसआई का सपोर्ट लेवल यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है। ऐसे में आप देख सकते हो जो ग्रीन एरो मैंने मेंशन किया है, यहाँ पे आरएसआई ऑलमोस्ट 40 और 50 के बीच में है और यहाँ से अब मूवमेंट हो सकता है कि इस म्यूचुअल फंड के एनएवी के प्राइस में तेजी देखने को मिले। तो इन्वेस्टर को ये समझना पड़ेगा, शॉर्ट ड्यूरेशन में हो सकता है आपके Portfolio में चार परसेंट, पाँच परसेंट या छः परसेंट का नुकसान हो इस म्यूचुअल फंड के चलते, लेकिन अगर हम लंबे समय का रिकॉर्ड देखें इस म्यूचुअल फंड का तो हमें यहाँ पे निराशा हासिल नहीं हुआ। इट मीन्स कि नुकसान देखने को नहीं मिला है। मैं इन्वेस्टर को यही बोलूँगा, काफ़ी शॉर्ट ड्यूरेशन में आपके इस म्यूचुअल फंड में नुकसान हो रहा होगा, लेकिन अगर हम लंबे समय के लिए जाएं तो ये नुकसान आपको प्रॉफिट में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको इंतज़ार करना है। बहुत ऐसे म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर हैं जो इस म्यूचुअल फंड के साथ एसआईपी कर रहे हैं। अब उनको ये पता चला है कोई भी फ्रेश इन्वेस्टमेंट एक्सेप्ट नहीं कर रहा है ये एएमसी इस पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड में, तो उनके अंदर एक नेगेटिव थिंकिंग आ गई है कि क्या हम इस म्यूचुअल फंड से बाहर निकल जाएं, क्या इसका परफॉर्मेंस कहीं वीक तो ना हो जाए। लेकिन डाटा के बेसिस पे पूरा मैंने यहाँ पे टेक्निकल रिसर्च किया है, अभी कोई वैसा भी नेगेटिव पॉइंट देखने को नहीं मिला है। हमेशा जब भी किसी म्यूचुअल फंड को अपने Portfolio में ऐड करते हैं, बहुत सारे पैरामीटर होते हैं, बहुत सारे पॉइंट होते हैं, उसके बेसिस पे आप सेलेक्ट करते हो। आपने जब Parag Parikh flexi cap mutual fund को ऐड किया तो उस समय कोई ना कोई आपका डिसीजन जरूर होगा। एग्जैक्टली आपने कुछ पॉइंट्स जरूर रखे होंगे और उस पॉइंट्स के बेसिस पे इस म्यूचुअल फंड को आपने ऐड किया। तो कम से कम आपको एक साल का समय देना चाहिए। आपने जो रिसर्च किया, आपने जो एनालिसिस किया, उसके बेसिस पे आपने इस म्यूचुअल फंड को सिलेक्ट किया। अपने रिसर्च पे थोड़ा सा विश्वास करके आपको एक से डेढ़ साल इस म्यूचुअल फंड के साथ समय देना चाहिए। हाँ, गिरावट हुआ, अगर नेगेटिव रिटर्न देखने को मिला, उस एक साल में हमें देखने को मिला कि परफॉर्मेंस काफ़ी कमज़ोर है, बेंचमार्क के परफॉर्मेंस को बीट नहीं कर रहा है, कैटेगरी एवरेज के रिटर्न को बीट नहीं कर रहा है, तो उस समय हम इस म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट डिसीजन ले सकते हैं। लेकिन बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन में जो भी इन्वेस्टर नवंबर के बाद इन्वेस्ट किए होंगे उनको काफ़ी ज़्यादा मुनाफा नहीं देखने को मिल रहा होगा और कई ऐसे इन्वेस्टर को नुकसान देखने को मिल रहा होगा। उनसे मैं डायरेक्टली कहना चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा धैर्य शक्ति बना के रखें और मिस म्यूचुअल फंड के साथ कंटिन्यू रहें। मैंने आपके सामने बहुत सारे डाटा रखे हैं जिसके बेसिस पे आप यहाँ पे कुछ डिसीजन ले सकते हो। तो ये था आज का वीडियो। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई क्वेरी हो, बेझिझक कमेंट बॉक्स में क्वेरी जनरेट करें।
आने वाले टाइम में बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी स्टार्ट करें। फिर मिलें एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।